राधे राधे हरी किष्णा आप सब का किष्णा दासी किष्ण दर्शन में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों फागुन का महीना शुरू हो गया है और फागुन के महीने में भगवान शिव की शिव परिवार की बहुत विधी विधान से पूजा की जाती है लेकिन साथ में ही लड़ू गोपाल जी की भगवान कृष्ण के बाल सुरूप लड़ू गोपाल जी की भी पूजा बहुत विधी विधान से की जाती है कहा जाता है कि जैसे फागुन मास भगवान शिव को अतीप्रिय है वैसे ही भगवान कृष्ण को भी फागुन का महीना बहुत पसंद है हम सब लोगों को पता है कि वर्स की सबसे बड़ी महाशिवरात्री, सبसे बड़ी शिवरात्री फागुन के महीने में ही कृष्नपक्ष में आती है और बहुत ही धूम धाम से मनाया जाता है भगवान भोलेनात का बहुत बड़ा तिवहार होता है और शिव भग्त जो हो है शिव मैं हो जाते हैं महाशिवरात्री के दिन फागुन के कृष्ण पक्षिक में ही विजिया एकादशी भी आती है फिर उसके बाद फागुन के शुकल पक्षिक में रंग भरी एकादशी आमलिका एकादशी आती है पागन के कृष्न पक्षी में फुलैरा दूज और एकाधशी जो की रंग भरी एकाधशी होती है उसके बाद ही होली का उत्सव प्रारंब हो जाता है जो की बहुत धूमधाम से वरिंदावन धाम में भी मनाया जाती है ठाकुर जी को होली का उत्सव बहुत प्रिये है इसलिए होली बाके बिहारी जी के मंदिर में मृंदावन धाम में बहुत धूमदाम से मनाया जाता है कहा जाता है कि इस संसार में सबसे पहले होली भगवान श्री कृष्ण ने ही मनाई थी वे अपने ग्वाल बाल के संग होली खेले थे इसलिए ठाकुर जी को होली का तिवहार बहुत ही जादे पसंद है और होली का उस सबसब से पहले ठाकुर जी ने ही शुरुआत की थी पुराणों में तो यहां तक वर्णित है कि फागुन माह के फुलैरा दूज के दिन ब्रह्भाजी ने भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी का स्वैम विवाह करवाया था व्रिंदावन के भांडीर वन में ब्रह्भाजी ने स्वैम श्री राधा और कृष्ण का जी को ले आना चाहते हैं उनका विवा कराना चाहते हैं कोई शुब काम करना चाहते हैं तो फुलेरा दूज का दिन अति उत्तम माना जाता है फुलेरा दूज के दिन बिना कोई महरत देखे कोई भी आप शुब काम कर सकते हैं अपने घर का कोई भी मांगलिक काम कर सकते हैं क क्योंकि ये बहुत ही शुब दिन माना जाता है तो हम यहां पे बात करते हैं कि फागुन के महीने में ठाकुर जी के साथ होली कैसे खेले कैसे फागुन के महीने में ठाकुर जी की सेवा करे आप ठाकुर जी के साथ होली खेल सकते हैं इस महीने में ठाकुर जी के साथ कई तरह से होली खेलने का प्रथा है जैसे कि आप ठाकुर जी के साथ फूलों से होली खेल सकते हैं अभीर गुलाल से होली खेल सकते हैं इत्र से होली खेल सकते हैं चंदन से होली खेल सकते हैं सुगंदित द्रव्य बनाके भी होली खेल सकते हैं जानि कि कुल पाच तरीके से आप ठाक फूलों की तरह आप खिले हुए यानि खुश रहेंगे आपके जीवन में खुशियां रहेंगी अभी गुलाल से होली खेलेंगे तो ठाकुर जी आपके जीवन को रंगों से भड़ देंगे इत्र से होली खेलेंगे तो आपके जीवन में भौतिक सुख सुविधाएं प्राप्त होंगी सुगंदित द्रव बनाके होली खेले सुगंदित द्रव कैसे बनाते हैं उसमें चंदन मिलाएंगे फिर उसमें इत्र मिलाएंगे थोड़ा सा गंगा जल मिलाएंगे और गुलाब जल मिलाएंगे इसको मिलाके आप सुगंदित द्रव बनाएए और ठाकुर जी के साथ होली के लिए देखिए कितना आनंद आता है सुगंदित द्रव बनाके होली केलने से आपके जीवन में किसी भी चीज की कमी नहीं रहेगी मैं ये यकीन के साथ कहती हूँ इस भौतिक जगत में क्या चाहिए इनसान को घर चाहिए मकान चाहिए गाड़ी चाहिए बंगला चाहिए पैसा चाहिए और आपके बच्चों के करियर में सफलता चाहिए आपके रोजगार में सफलता चाहिए आपका जीवन शांती पूर्वक और सुख पूर्वक बीते ये सारी सुविधाएं आपको ठाकुर जी बड़ी सुलवता से प्राप्त कराते हैं चंदन से आप ठाकुर जी के साथ होली खेलेंगे तो इससे आपके जीवन में, समाज में, मान, सम्मान और प्रतिष्ठा बढ़ती है आपको लोग इज़त की नजर से देखते हैं, सम्मान की नजर से देखते हैं तो इन पांच चीजों से आप जरूर होली खेलें ठाकुर जी के साथ इसके विशे में मैं वीडियो जरूर बनाऊंगी और आप देखना मत भूलिएगा कि कैसे इन पांच चीजों के साथ आप ठाकुर जी के साथ होली खेल सकते हैं भगवान श्री कृष्ण को होली का तिवहार अत्यन तिप्रिय है इसमें कोई भी असत्य बात नहीं है क्योंकि आप देख सकते हैं विरिंदावन धाम में बसंत पंचमी से ही होली का उत्सव प्रारंब हो जाता है यानि कि 40 दिन तक होली खेली जाती है और कई तरह से होली वहाँ पे खेली जाती है इसलिए यह मानना है कि ठाकुर जी को होली खेलना अत्यनत पसंद है इसलिए आप ठाकुर जी को सनान कराईए अभी थोड़ा हलकी हलकी सड़दिया है हलके गुनकुने पानी से स्नान कराईए स्नान कराने से पहले आप ठाकुर जी के साथ होली खेल सकते है किसी दिन आप फूलों से खेल लीजिए होली किसी दिन आप अबीर गुलाल से खेल लीजिए किसी दिन आप चंदन से खेल लीजिए, किसी दिन इत्र से खेल लीजिए, किसी दिन सुगंदे द्रवे से खेल लीजिए तो इस तरह से करकर के आप बारी बारी होली खेलिए ठाकुर जी के साथ और रंगीन वस्त धारन कराईए होली का तेवहार रंगों का तेवहार है इसलिए ठाकुर जी को रंगीन वस्त धारन कराईए तो बहुत ही अच्छा माना जाता है क्योंकि व्रज में तो बसंत पंचमी से ही होली की शुरुवात हो जाती है और आप पूरे फागुन के महीने में ठाकुर जी के साथ होली खेल सकते हैं आपको बता दे कि ब्रज में होली बसंत पंचमी से शुरू होती है वही पे मतुरा में होली फुलेरा दूज से शुरू होती है इसलिए फागुन के महीने में जरूर खेले ठाकुर जी के साथ होली और सुन्दर सुन्दर शिंगार करें रंग बिरंगे वस्तरों को पहनाए ठाकुर जी को उन्हें बहुत अच्छा लगेगा उन्हें इत्रकी मालिश करें सेवा करें चंदन से शिंगार करें फूलों से शिंगार करें और ठाकुर जी को नित्य भोग लगाएं भोग में तुलसी पत्र अवश्य डालें फागुन का महीना है ठाकुर जी को हो सके तो मीठा भोग लगाएं माकन मिश्डी का भोग लगाए और होली के उस सब में तो घर घर नए नए और अच्छे अच्छे पकवान भी बनते हैं तो आप चाहे तो कुछ-कुछ ठाकुर जी को बना के आप भोग भी लगा सकते हैं दोस्तों, दुनिया के रंगों में रंगने से कोई फाइदा नहीं है रंगना है तो हमारे ठाकुर जी के रंग में रंगे क्योंकि वास्तविक रंग वही है ठाकुर जी के रंग में रंग जाएंगे तो ये रंग कभी नहीं चूटेगा और दुनिया के रंगों में अगर रंगेंगे तो एक नए एक दिन धोखा जरूर पाएंगे इसलिए कोशिश करें कि ठाकुर जी के रंगों में रंगिये भगवान श्री क्रिश्न के रंगों में रंगिये उनकी सेवा में लिन हो जाएए और देखिये जीवन में आनन्द ही आनन्द रहेगा पागुन के महीने में महाशिवरात्री का तिवहार आता है जो की बहुत बड़ा तिवहार होता है भगवान भोले नात जी का कहा जाता है महा शिवरात्री के दिन ही महा देव और माता पार्वती का विवा संपन हुआ था तो इस दिन जरूर करे भोलेनाथ जी की सेवा और अपने ठाकूर जी की सेवा भगवान भोले नाथ जी की सेवा पूजा करने से यानि की शिव परिवार की पूजा करने से आपके दामपत्य जीवन में हमेशा मधुरता बनी रहती है शिव परिवार ही एक ऐसा परिवार है जो पूर्ण रूप से संपन्न है इसलिए महा शिवरात्री जो वर्ष में बड़ी शिवरात्री मानी जाती है उस दिन आप शिव परिवार की पूरे शिव परिवार की पूजा करें और विदी विदान से पूजा करें भगवान बोले आत्माता पारवती गनेश कार्तिके जी के साथ भी आप होली खेलें क्योंकि ये फागुन का महीना रंगों का महीना माना जाता है आप जरूर अभीर गुलाल लगाएं और शिव जी की विदी विदान से पूजा करें महा शिवरातरी के दिन हो सके तो आप अखंड जोत जरू अपने मन में वो अवश्य पूरी होती है एक चीज और फागुन के महीने में ठाकुर जी को लड़ो गोपाल जी को सुगंदित सेवा यानि इत्र की सेवा आप जरूर दे जो भी इत्र आपको मिले गुलाब का चंदन का चमेली का बेली का आप सुगंदित सेवा ठाकुर ज पुष्पों से सेवा जरूर करें ठाकुर जी को क्योंकि वैसे भी फुलेरा दूज के दिन तो फूलों से होली खेली जाती है और ठाकुर जी को पुष्प सेवा अती पसंद है इस महीने में आप चाहे तो अपने द्वार पे तोरण भी लगा सकते हैं तोरण लगाने से घ और अशोक के पत्तों का इस्तमाल कर सकते हैं और मार्केट में भी तोरण बना बनाया मिलता है घर की मेन गेट पे तोरण या बंदरवान लगाने से घर में पॉजिटिविटी आती है और नेगेटिविटी दूर होती है अगर आपके पास लड़ो गोपाल जी नहीं है तो पूजा कर सकते हैं आप चाहें तो फागुन के महीने में लड़ो गोपाल जी का शेविग्रे घर में ले आ सकते हैं यदि किसी को संतान प्राप्ती की इक्षा है तो वह फागुन के महीने में भगवान कृष्ण के बाल सरूप लड़ो गोपाल जी का शेविग्रे लेया के पूरे फागुन माह में यदि अच्छे से नित्य सेवा करे पूजा करे तो यकीन मानिये संतान प्राप्ती के योग भी बनते हैं वही पे जो भी पति पत्नी अपने जीवन में मदूर्टा चाहते हैं चाहते हैं कि पति पत्नी में प्यार बना रहे वो फागुन के महीने में राधा कृष्ण की पूजा जरूर करे रादा किष्ण को लाल गुलाब अर्पित करें और अभीर गुलाल अवश्य लगाएं सेवा करती करती ठाकुर जी की भोग का भी ध्यान रखना अती अवश्यक होता है बाल गोपाल लड़ू गोपाल जी बाल सुरूप हैं नित्ते ही ठाकुर जी को दूद का भोग लगाना चाहिए दूद में मिश्री और तुलसी दल डालके ही दूद का भोग लगाएं रितू फल का भोग लगाएं मिठाई का भोग लगाएं हो सके तो माकन मिश्री का भोग लगाएं मतलब जो आप से बन पड़े आप वो ठाकुर जी को अवश्य और अवश्य भोग लगाएं फागुन का महीना हो या कोई भी महीना हो लड़ू गोपाल जी की प्रती दिन सेवा करनी चाहिए उन्हें स्नान कराइए वस्त्र सेवा करिए भोग सेवा करिए पुष्प सेवा करिए चंदन सेवा करिए इत्र सेवा करिए ये सब सेवाए ठाकुर जी की नित्य शेवाओं मे सामिल होती है ठाकुर जी की सेवा में तुलसी पत्र रखना कभी मत भूलिएगा और यदि आपके पास एक से अधिक ठाकुर जी है तो एक समान ही सेवा करिएगा चाहे जितने भी ठाकुर जी हो एक हो दो हो तीन हो एक समान एक भाव से ही ठाकुर जी की सेवा करिएगा तो दोस्तों फागुन के महीने में कैसे करे बाल गोपाल लड़ो गोपाल जी की सेवा, क्या नियम है, कैसे ठाकुर जी के साथ होली खेले, किन किन चीजों से होली खेले, और क्या भोग लगाएं, कैसे वस्तर सेवा करे, ये सब जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको ज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, बेल आइकन को भी प्रेस करे, ताकि जो भी लेटिस्ट वीडियो आए, वो आप तक पहुंच सके, कमेंट में राधे राधे जरूर लिखे, और वीडियो को शेयर करना ना भूले, मिलती हूं, नेक्स्ट वीडियो में तब त के लिए हरे कृष्ण, हरे कृष्ण, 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 हरे हरे, हरे राम, हरे राम, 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 हरे हरे, जैश्री कृष्ण, आप सब को होली की हार्दिक और अनंत अनंत शुप काम नाए